Hi guys, what's up and welcome back to Gravity Circle once again. और जैसा आप लोगों ने मुझसे कहा था कि सर केमिकल रिएक्शंस को कैसे सॉल्व करें, केमिकल रिएक्शंस को कैसे याद रखें, ये आप हमें बताते चलो और कुछ ट्रिक्स बता दो जिसकी मदद से हम लोग ये सारी चीजें कर सकें, हम इसे सॉल्व कर सकें और हमें ज्यादा परेशानी ना हो। तो आज सुबह वाला वीडियो I hope आप लोगों ने देख लिया होगा और आज सुबह मैंने आप लोगों को जितने भी एलिफेटिक कंपाउंड्स होते हैं, मतलब लॉन्ग चेन कार्बन वाले, वो बता दिए थे, लेकिन आप लोगों को मैंने एरोमेटिक कंपाउंड के कन्वर्जन्स नहीं सिखाए थे। तो एज पर your demand हम लोग ट्रिक्स लेकर आ चुके हैं। और मैंने आज सुबह वाले वीडियो में आपसे ये भी पूछा था कि बेटा अगर आप लोगों को नेम रिएक्शंस पर एक वीडियो चाहिए तो आप वो भी बता दीजिए। तो आप लोगों ने बोला हाँ सर हमें नेम रिएक्शंस पर भी वीडियो चाहिए, तो नेम रिएक्शंस पर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा। मैं अभी देख लूंगा कितनी नेम रिएक्शंस हमारी organic chemistry में, सब पर वीडियो आपको बनाकर दे दूंगा। और नया बैच भी स्टार्ट करेंगे, तो बस इस वीडियो के बाद अगला वीडियो जो होगा नेम रिएक्शंस वाला, वो इस बैच के लिए लास्ट वीडियो होगा। एंड उसके बाद मैं आप लोगों को ऑल the best wish करूंगा। लेकिन अभी हम लोग हमारे इस टॉपिक की तरफ चलते हैं। बहुत छोटा सा वीडियो होगा, हार्डली 12 या 15 मिनट मैक्सिमम खींचूंगा, काम खत्म हो जाएगा। तो एरोमेटिक कन्वर्जन्स के लिए क्या करना है, तो गाइस एरोमेटिक कन्वर्जन्स के लिए अगर आप लोगों ने अमाइंस नाम का चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ा है तो मजा आ जाएगा, सच बता रहा हूं। तो कैसे शुरू करना है देखिए, ट्रिक नंबर 1, सबसे पहले आपको आपके बेंजीन को एनिलीन में कन्वर्ट करना है। देखो अब हो सकता है कि आप लोगों को केमिकल रिएक्शन में बेंजीन ना दिया हो, आप लोगों को हो सकता है कि यहां पर बेंजीन ना दिया हो, डायरेक्ट नाइट्रोबेंजीन दिया हो या डायरेक्ट एनिलीन दिया हो। तो गाइज यहां पर आप लोगों को किसी भी टाइप की केमिकल रिएक्शन में मैंने आपको बिल्कुल बेसिक से उठाया है, मतलब मैंने तो आपको यह भी सिखा दिया कि क्लास 11th में आप लोगों को बताया गया होगा कि कैसे आप लोग एनिलीन अल्काइन को बेंजीन में कन्वर्ट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, अल्काइन के 3 मोल लेने हैं, उनको रेड हॉट आयरन की प्रेजेंस में 873 केल्विन पर रखना है। तो यहां पर साइक्लिक एरोमेटाइजेशन हो जाएगा, यानी यहां पर आपके 3 कार्बन और 3 कार्बन, टोटल 6 कार्बन होंगे, मतलब ये CH3 triple bond CH3, sorry CH triple bond CH, CH triple bond CH और CH triple bond CH, इस तरीके से एक दूसरे के साथ साइक्लिक एरोमेटाइजेशन में चले जाएंगे और आपको अल्टीमेटली बेंजीन बनाकर दे देंगे। आप लोगों को यहां पर क्या मिल जाएगा, आपका अपना बेंजीन। एक तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन हो गई। फिर क्या करना है, बेंजीन में आंख बंद करके कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 डाल देना है फ्यूमिंग वाला, कोई दुनिया की रिएक्शन गलत नहीं हो सकती। ये आपको नाइट्रोबेंजीन बनाकर दे देगा, यानी HNO3 में से नाइट्रो ग्रुप आकर यहां पर अटैच हो जाएगा। जैसे नाइट्रो ग्रुप इस पर अटैच होगा नाइट्रोबेंजीन बन जाएगा। अब क्योंकि हम लोगों को नाइट्रो ग्रुप में और एनिलीन के अमाइन ग्रुप में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का फर्क है, ऑक्सीजन हटाना और हाइड्रोजन जोड़ना is called as reduction. तो हम लोग यहां पर रिडक्शन करने की तरफ चल चलेंगे और LiAlH4 दुनिया का बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट, नहीं तो NaBH4, नहीं तो आप लोग अमाइंस चैप्टर में method of preparation of amines में ये स्टेनस क्लोराइड यानी Sn plus HCl या Fe plus HCl use कर सकते हैं, या तो आप सिंपल हाइड्रेशन कर सकते हैं in presence of platinum, palladium and nickel. आप इसमें से कोई भी मेथड यूज करके एनिलीन का फॉर्मेशन कर सकते हो। नाइट्रो ग्रुप एनिलीन ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा। सिंपल, बढ़िया, शानदार। तो एनिलीन तक आ गए। सर अब एनिलीन पर आकर क्या करें? याद करो मैंने आपको बताया था एनिलीन का ये अमाइन एक बिगड़ा हुआ बच्चा है और ये बिगड़े हुए बच्चे की लगाम NaNO2 plus HCl के पास में है। तो आप लोग यहां पर सेंडमेयर रिएक्शन अगर आप लोगों ने पढ़ी होगी तो सेंडमेयर रिएक्शंस आप लोगों को बहुत मदद करेगी इस कॉन्सेप्ट को समझने में। आप आपके एनिलीन को NaNO2 plus HCl के साथ में ट्रीट करेंगे एट 273 से 278 केल्विन, यानी 0 डिग्री सेल्सियस से 5 डिग्री सेल्सियस के बीच में आप जैसे इसे रखेंगे ये कन्वर्ट हो जाएगा बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड में। आप देखो बेंजीन के ऊपर एक नाइट्रोजन तो ये वाला और यहां से एक नाइट्रोजन, ये दो नाइट्रोजन कंबाइन होकर N2 बना लेंगे, है ना। और यहां पर जो Cl आपने यूज किया वो Cl यहां अटैच हो जाएगा और ये बन जाएगा आपका बेंजीन डायएजोनियम क्लोराइड। और आप सभी लोग जानते हैं कि जो आपका बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड जो है ये हाईली अनस्टेबल कंपाउंड है, इसको फ्रेश यूज करना पड़ता है। तो जैसे आपने बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड बनाया, अब आपके पास में ब्रह्मास्त्र आ गया।
अकेडमी से आ गया एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर आप लोग अनअकैडमी पर 45 डेज का फ्री प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो वो अभी 299 रुपीज में आपको मिल रहा है क्लास 8 से 12 तक का। एंड इसके अंदर आप किसी भी प्लस क्लास को अटेंड कर सकते हो और किसी भी एडुकेटर से पढ़ सकते हो। आपको यहाँ पर कोड यूज करना है gravity, G R A V I T Y, तो ये आपको प्लस सब्सक्रिप्शन और कम पड़ जाएगा, I think near around 240 rupees में पड़ जाएगा। तो अभी इसे ट्राई करो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Let's crack it guys.
खत्म, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। कैसे? बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड को जब जब आपने NaBF4 के साथ में डाला है, NaBF4 में बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड डालते ही आप लोगों को यहां पर फ्लोरोबेंजीन दिखाई देने लगेगा।
अरे वाह सर, ये तो डायरेक्ट रिएक्शन हो गई, इससे अच्छा और क्या होगा? वेरी गुड। अगर आप बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड को पोटेशियम आयोडाइड के साथ ट्रीट कर दो तो यहां पर नाइट्रोजन तो हमारा विजय मान लिया, यूनिवर्सल भगोड़ा, क्लोरीन भी भाग जाएगा, पोटेशियम के साथ में क्लोरीन चला जाएगा, केसीएल बनाकर आयोडीन यहां पर आ जाएगा। ये बन गया मेरे प्यारे बच्चों आप लोगों का आयोडोबेंजीन। ये बन गया मेरे प्यारे बच्चों आप लोगों का क्या, आयोडोबेंजीन। अब आयोडोबेंजीन के बाद तीसरा, अगर आपने इसको वाटर के साथ ट्रीट करा तो ये बन जाएगा आपका यहां पर फिनॉल। अरे वाह सर, ये तो डायरेक्ट हो गया। Now phenol में एक बात ध्यान रखना, अगर आपने यहां पर स्टार बना के लिखिएगा सब लोग, अगर आपने यहां पर फिनॉल में कार्बन डाइऑक्साइड और NaOH डाल दिया तो यहां पर आपका फिनॉल कन्वर्ट हो जाएगा सैलिसिलिक एसिड में। ये शायद आप लोग जानते होंगे, सैलिसिलिक एसिड इसको बोला जाता है। इस रिएक्शन को कोल्बेस सिंथेसिस या कोल्बेस रिएक्शन बोला जाता है। अगर आपने आपके फिनॉल के अंदर क्लोरोफॉर्म और NaOH डाल दिया तो रीमर टीमन रिएक्शन होने लगेगी, और रीमर टीमन रिएक्शन के हिसाब से फिनॉल तो रहेगा, यहां पर एक CHO जुड़ जाएगा। मतलब देखो फिनॉल फिनॉल, बस यहां वाले कार्बन पर अगर आपने CO2 डाल दिया तो COO और यहां से H, COH बन के जुड़ जाएगा। और अगर आपने यहां पर क्लोरोफॉर्म और NaOH डाला तो CHO यहां पर अटैच हो जाएगा और यहां पर बन जाएगा तुम्हारा सैलिसल्डिहाइड। ये बन जाएगा आपका salicylaldehyde, this will be your salicylaldehyde. ठीक है, बड़ा इजी है, बड़ा शानदार है। तो ये हो गई आपकी चौथी कन्वर्जन और ये हो गई मेरे प्यारे बच्चों आपकी पांचवी कन्वर्जन। चलिए हम लोग हमारी टिकटॉक कन्वर्जन की तरफ चलते हैं। हीरोइन मुझे बना देना, डॉलर चढ़ाऊंगी बदले में। चलो तो फैजू भाई को याद करते हुए हम लोग छठे नंबर की रिएक्शन याद करेंगे, that is CuCN और HCN। मेरे प्यारे बच्चों CuCN और HCN जैसे ही आप डालोगे तो यहां पर आपका साइनोबेंजीन बन जाएगा, this will be your cyanobenzene. और अगर आपने साइनोबेंजीन का ऑक्सीडेशन कर दिया और यहां पर भी अगर आपने ऑक्सीडेशन स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की प्रेजेंस में किया, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जैसे कि KMnO4, K2Cr2O7, तो आपको डायरेक्टली यहां पर बेंजोइक एसिड का फॉर्मेशन होता हुआ दिखाई देगा। You will form benzoic acid. अगर आपने आपके बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड को कॉपर क्लोराइड और HCl के साथ ट्रीट करा तो यहां पर आप लोगों को क्लोरोबेंजीन बनता हुआ दिखाई देगा। और अगर आपने यहां पर ये तुम्हारी सिक्स हो गई तो ये हो गई तुम्हारी सेवेंथ रिएक्शन, ये हो गई तुम्हारी एट्थ रिएक्शन, और 9th reaction में जब आप लोग कॉपर ब्रोमाइड के साथ ट्रीट करेंगे तो ये बन जाएगा आपका ब्रोमोबेंजीन। अब आप देखो हमने यूजुअली सारी रिएक्शंस कवर कर ली।
कन्वर्जन में आपको इतना ही आएगा। अब जैसा मैंने आप लोगों को आज सुबह वाले वीडियो में भी कहा था कि बेटा आप लोग प्लीज इस बात का ध्यान रखिए कि ये जो मैं आपको करवा रहा हूं this is not a rocket science. पहले तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, वरना बच्चे बाद में बोलेंगे सर आपने स्क्रीनशॉट लेने नहीं दिया, स्क्रीनशॉट ले लो। हाँ, अब बात करें नाउ गाइस, अब देखो इतना करने के बाद मैंने आपसे दो ही रिक्वेस्ट करी है। पहली रिक्वेस्ट अमाइंस और aldehyde ketone carboxylic acid chapter की जितनी नेम रिएक्शंस है सब निकाल कर एक साथ अलग तरीके से लिख लो और उनको याद करो। और दूसरा आप लोगों को मेथड ऑफ प्रिपरेशन और केमिकल प्रॉपर्टी वाली जितनी रिएक्शंस है बेटा आपको उनको देखना पड़ेगा। अगर आप नहीं करोगे तो वो रिएक्शन सॉल्व नहीं होंगी। मैंने अपने क्रैश कोर्स में अल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड और अमाइंस डिटेल में क्यों पढ़ाया था, क्योंकि मैं उनको ऐसे नॉर्मल तरीके से डिस्कस नहीं कर पाया था, तो हमने उसको डिटेल में पढ़ा। तो क्रैश कोर्स में aldehyde ketones carboxylic acid amines detail में पढ़ाया हुआ है। उन रिएक्शंस को देखो, उन रिएक्शंस को समझो और अपना प्रिपरेशन कंटिन्यू रखो। तो ये ट्रिक वाला वीडियो मैं यहाँ खत्म करता हूं। मैं कोशिश करूंगा कि आपको एक नेम रिएक्शन का एक लेक्चर बना दूं और एक वीडियो बना दूं जिसके अंदर आपको सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या पढ़ के जाना है वो बता दूं। तो विद दिस गाइज हम लोगों का ये ट्रिक वाला वीडियो खत्म होता है। आई होप आपको ये सब समझ में आ गया होगा। तो जैसा मैंने प्रॉमिस किया था, मैंने आपको tricks to convert chemical reactions बता दी। कुछ दो बच्चे ऐसे थे जो बार-बार कमेंट कर रहे थे कि सर नहीं पढ़ाएंगे, तुम तो कहीं और चले जाओ, तुम लोग तो कहीं और चले जाओ, बट आप लोगों ने तो फेथ रखा है and thank you so much for that. And क्या पता वो बच्चे थे भी नहीं या पेड कमेंट करने वाले लोग थे किसी और ऑर्गेनाइजेशन के जो हमसे जलते हैं, God knows. But thank you so much for joining, thank you so much for completing this session with Gravity Circle. अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ बहुत अच्छा लगा हो तो अपने जूनियर्स को, अपने आने वाले जो तुम्हारे स्कूल्स में या कोचिंग्स में या अड़ोस पड़ोस में बैचेस हैं, 10th, 11th एंड 12th के बच्चों को रेकमेंड करना gravity circle फॉर केमिस्ट्री। यही आप लोगों की तरफ से बहुत बड़ा गिफ्ट होगा मेरे लिए। Thank you so much for joining. Bye bye बच्चा लोग, take care, see you tomorrow.